जय श्री राम। बहुत स्वागत आपका आपके अपने बेहद खास कार्यक्रम मानस ज्योतिष ज्ञान में। मैं हूं आपके साथ आपका अपना आचार्य राज मिश्रा और लेकर के उपस्थित हूं आपके लिए फिर राशि Kark, बहुत इमोशनल राशि, मेरे प्यारे जातक जातिका राशि Kark के आपके लिए बहुत रिसर्च के बाद आपका, देखो मैंने भी हमेशा कहा है और आज फिर से एक बार दोहराना चाहता हूं, एक राशि में जन्म जन्मे सभी प्राणियों का भविष्य, सभी का जीवन, सभी का सोच विचार, सभी की कद काठी, सभी की योग्यता एक जैसी नहीं हो सकती है। आज तक हम यही हम लोग राशि को समझ ही नहीं पाए हैं। पहले जब नाम रखा जाता था तो कहते थे कि आपके बच्चे का नाम ए अक्षर से निकला है, आपका आ से निकला है, ई से निकला है, ऊ से निकला है। क्यों कहते थे कि एक राशि के नौ चरण होते हैं और उन नौ चरणों में जन्मे हुए लोगों का भविष्य भी नौ प्रकार से अलग-अलग होता है। एक ही राशि में जन्मे हुए सभी व्यक्ति का भविष्य एक जैसा नहीं हो सकता है, इसको मानिएगा। आज मैं बताने जा रहा हूं Kark Rashi के जातक जातिका का अगर नौ चरण के अंतर्गत कौन से चरण में जन्म होने पर आपका भविष्य किस प्रकार रहता है, आपके लिए क्या फायदेमंद है, क्या आपके लिए नुकसानदायक है, इन सभी विषय की जानकारी आज मैं आपको Kark Rashi के लिए देने जा रहा हूं। क्या अक्षर हो अगर Kark Rashi का तो आपकी राशि Kark होती है। हा अक्षर से ही, हा पे छोटी का मात्रा में ही, ही अक्षर से अगर आपका नाम निकलता है तो आपकी Kark Rashi का पहला चरण है। हु से अगर आपका नाम निकलता है तो Kark Rashi के दूसरे चरण में आपका जन्म हुआ है। हे से अगर आपका नाम निकलता है तो आपका Kark Rashi के तीसरे चरण में जन्म हुआ है। हो से अगर आपका नाम निकलता है तो Kark Rashi के चौथे चरण में जन्म हुआ है। डा से डा पे आ का मात्रा, डा से पांचवें चरण, डी से छठा छठा चरण, डू से सातवां चरण, डे से आठवां चरण और डो से नौवां चरण। ये नौ चरण हैं Kark Rashi के। Kark Rashi के स्वामी चंद्रमा है, जल तत्व राशि है, उत्तर दिशा की प्रबल राशि है। कैसे बनती है ये राशि? पुनर्वसु नक्षत्र का एक चरण, पुष्य नक्षत्र के चार चरण और श्लेषा नक्षत्र के चार चरण को मिलाकर के Kark Rashi होती है। चंद्र का, क्योंकि ये राशि है, चंद्रकृत राशि है, पहले चरण में अगर किसी Kark Rashi में किसी का जन्म हो फर्स्ट चरण के अंदर, तो उसके पास धन का बिल्कुल भंडार रहता है, धन खूब मिलता है उसको जीवन में, धन की बड़ी अच्छी परिस्थिति होती है। बट कई बार जीवन में बाकी परिस्थितियां ना मिलने से अशांत रहते हैं, लेकिन जीवन में धन की कमी नहीं पड़ती है। ये Kark Rashi के पहले चरण के अंतर्गत महसूस किया गया है। दूसरे चरण में अगर जन्म हो, मान सम्मान प्रतिष्ठा खूब मिलती है, राजनैतिक क्षेत्र में सफलता मिलती है, राजा होता है, ऐसा ज्योतिष शास्त्र में कहा जाता है। तीसरे चरण में जन्म हो तो मुनियों में श्रेष्ठ होता है, बहुत विद्वान होता है, बहुत धार्मिक होता है, होता है या होती है, बहुत तप करने वाले होते हैं या होती हैं। spiritualism के क्षेत्र में चल करके, एनजीओ बना करके, लोगों को ज्ञान दे करके, टॉक करके लोगों से सफलता प्राप्त की जाती है अगर तीसरे चरण में जन्म होता है तो।
चौथे चरण में जन्म होता है, विद्वान होता है, एजुकेशन के लाइन में, बैंकिंग के क्षेत्र में, जुडिशरी के क्षेत्र में, साइंस के क्षेत्र में, रिसर्च के क्षेत्र में, मेडिकल के क्षेत्र में ऐसे लोगों को खूब सफलता प्राप्त होती है। पांचवें चरण में जन्म हुआ हो, धर्मात्मा होता है, धर्म का बहुत जानने वाला, कथावाचक, एस्ट्रोलॉजर या प्रवचनकर्ता या लोगों को मोटिवेशनल स्पीकर, इस प्रकार के क्षेत्र में जाकर के कॉमेडियन इत्यादि बनकर के लाभ प्राप्त करता है। छठे चरण में जन्म होने पर चोर होता है। अगर छठे चरण में जन्म हो तो चाहे व्यक्ति ने टैक्स की ही चोरी की हो, चाहे एक ही एक ही बार अपने घर में चोरी किया हो, लेकिन ऐसा व्यक्ति जीवन में चोरी जरूर करता है, जरूर देखा गया है। सातवें चरण में जन्म हुआ हो तो धन का अभाव रहता है। शास्त्र कहता है कि आदमी बहुत मेहनत करने पर भी धन नहीं कमा पाता है, निर्धन रहता है। आठवें चरण में जन्म हो, हो तो देश पूज्य होता है। आपने अभी देखा ना, बागेश्वर धाम को किसी ने सोचा भी नहीं था। कहां सोचा था किसी ने कि एक 26-27 साल का लड़का आकर के और देश में इतना नाम कमा लेगा कि उसको लोग बड़ा सम्मान करेंगे। नरेंद्र मोदी जी ने कभी सोचा होगा कि मैं देश पूज्य हो जाऊंगा, मुझे चाय बेच करके या छोटे से काम को करके? नहीं ना, लेकिन राजनीति में आया, दुनिया सम्मान कर रही है। तो अगर किसी व्यक्ति का आठवें चरण में जन्म हुआ हो Kark Rashi को तो देश पूज्य हो जाता है। नवें चरण में जन्म हुआ हो तो उस कुल के नाम को, वो कुल उसके नाम से जाना जाता है। वो व्यक्ति, वो जातक या जातिका कुल का भूषण होता है, कुल वालों को गर्व होता है। मैंने देखा ना कि नौ चरण एक ही राशि में किस प्रकार से अलग-अलग चरण में जन्म होने पर अलग-अलग प्रकार के विचार बन जाते हैं, अलग-अलग परिस्थितियां बन जाती है। ये मैंने आपको क्लियर किया, यही मैं आपको क्लियर करना चाहता था कि ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। साथ में अगर हम और कुछ बात करें, इसीलिए कहा कि अगर डिटेल में जानकारी प्राप्त करना हो तो ज्योतिष में हमेशा बात करने की आवश्यकता होती है। समय लेकर दोपहर को 12 बजे, रात को 9 बजे मैं लाइव आता हूं, आप मेरे साथ बात कर सकते हैं। लेकिन और बात करते हैं Kark Rashi की थोड़ी और डीप जानकारी की तरफ जाते हैं। एक वर्ष में Kark Rashi में जन्मे जातक जातिका को रोग जरूर होता है। एक वर्ष के जब आप होते हैं तो आपको हेल्थ प्रॉब्लम होती है। सात वर्ष में जलाघात होता है, जल में डूबने से या जल से संबंधित प्रॉब्लम होती है। नौ वर्ष में शरीर में रोग होता है। बारह वर्ष में फिर जल से प्रॉब्लम होती है, जलाघात होता है। सोलह वर्ष में अंग रोग होता है, अंग इत्यादि की वृद्धि होने से रोग होता है। बीस वर्ष में लोहे से आघात होता है। सत्ताईस और पैंतीस वर्ष में आयु की, मतलब ऐसी ऐसी शरीर में व्याधि उत्पन्न होती है कि अल्पायु लगता है, मृत्यु हो जाएगी। मृत्यु के मुख से निकल करके जातक जातिका बाहर आते हैं। पैंतालीस वर्ष में देवता कुपित हो जाने के कारण जीवन में बहुत परेशानियां आती हैं।
पचपन और इकसठ वर्ष में अल्प मृत्यु राजदंड होता है, यानी सरकार की तरफ से नुकसान होता है, राजदंड हमें प्राप्त होता है, कोर्ट कचहरी के मामलों में हमें विफलता प्राप्त होती है, जेल यात्रा इत्यादि होती है, कठिन रोग होता है, अग्नि भय होता है, सर्प और जल या चौपाए चार पैर वाले जानवरों से कष्ट होता है। अगर चंद्रमा पर शुभ ग्रह की दृष्टि हो, सत्तर वर्ष पांच मास और तीन दिन तक ऐसा व्यक्ति जीता है या जीती है। फाल्गुन शुक्ल पक्ष चतुर्थी तिथि को गोधूली के समय ऐसे जातक जातिका देह का त्याग करते हैं। हमने इस राशिफल को बनाने के लिए रावण संहिता की मदद ली। रावण जैसा विद्वान कम था, उनके राशिफल को हमने इस कार्यक्रम में सम्मिलित करने का प्रयास किया। रात को नौ बजे, दोपहर को बारह बजे प्रतिदिन आपके साथ लाइव जुड़ता हूं। आप मुझे कॉल करके मेरे साथ कनेक्ट हो करके जो भी जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, करना चाहती हैं, कर सकते हैं। इस कार्यक्रम में इतना ही, फिर मिलेंगे। धन्यवाद। जय श्री राम।